Welcome to education jet. Education jet आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। आपकी बेहद डिमांड तथा प्यार के कारण education jet maths यानी गणित की कक्षाएं सुचारू रूप से चला रहा है, जो CTET, UPTET, MPTET, BTET सभी के लिए, PET के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन जाए। टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। अभी इसके पहले हम लोग अभाज्य गुणनखंड के क्वेश्चंस कर रहे थे, इसकी ये भाग दो है। तो आगे हम लोग देखते हैं इसके क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन क्या कहता है, ये यूपी टेट 2016 में पूछ रखा है। तो इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, बोल रहा है कि 84 के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योग निकालना है, जो सात का क्या हो, गुणज हो, यानी जो सात के पहाड़े में आता हो। गुणज का मतलब सात के गुणन के फॉर्म में हो, ठीक है। तो इनका हमको क्या निकालना है, इसके सभी मान निकालने हैं। तो अगर सात के गुणन में है तो हम पहले देखते हैं कि सात से ये कटता है कि नहीं कटता है। तो सात से अगर इसको हम काटेंगे तो क्या होगा, कट जाएगा, सात इक्कीस, सात दूनी चौदह, तो सात खुद ही एक क्या हो जाएगा, इसका गुणज हो जाएगा। और इनका योग निकालना है हमको, धनात्मक गुणनखंडों का योग। तो सात के क्या हो, पहाड़े में आए और वो चौरासी को क्या करे, काट दे। तो चौरासी के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योग, तो क्या क्या हो सकते हैं, सात हो सकता है, चौदह भी क्या होगा, चौरासी को सात का, सात के पहाड़ा में चौदह भी तो आता है, वो चौरासी को ये भी काट देगा। और क्या आ जाएगा, सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस से भी ये कट जाएगा, इक्कीस चौका ये भी कट जाएगा। और क्या हो सकता है, अट्ठाईस देखें तो अट्ठाईस भी हो जाएगा, ठीक है, अट्ठाईस भी क्या होगा, चौरासी कट जाएगा। तीसरे तीन, तीन से अगर करें, तीन आठ चौबीस, तीन दूना छः, सात आठ, यानी अट्ठाईस तिया भी ये कट जाएगा। और बयालीस, बयालीस से भी ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा। उसके बाद चौरासी तो चौरासी से ही अपने खुद से तो कट ही जाएगा। तो इनका योगफल अगर हम निकाल लें, योगफल इन सबको अगर हम जोड़ लेते हैं तो जोड़ करने पे हमें क्या आएगा, इसको जोड़ेंगे हम, चार दो छः और छः आठ छः चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह और कितना हो जाएगा सात, बाईस, बाईस चार कितना हो जाएगा छब्बीस, छः आ गया, दो हासिल हो जाएगा, एक दो एक तीन चार पाँच, पाँच चार नौ, नौ आठ कितना होता है, नौ आठ हमारा हो जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह, सत्रह होता है, और दो हमारा हासिल था उन्नीस, एक सौ छियानवे। तो हमको कैसे पता चला, तो ये भी तो हम कर सकते हैं ऐसे भी, चौरासी लिख लिया, अब इसको हम काटते काटते जाते हैं सात से, तो सात से कितना हो जाएगा, सात इक्यानवे सात, ठीक है, सात दूनी चौदह, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, इससे कट जाएगा इस तरीके से, सात इकन्ने सात और ये चौदह बारह आ जाता है इस तरीके से। तो ये क्या होते हैं, इसको हम इस तरीके से चेक कर सकते हैं। चौदह को अगर हम देखें चौरासी में तो ये ये क्या हो जाएगा, ये भी कट जाएगा इस तरीके से, ठीक। तो इस तरीके से हम सबको क्या है चेक कर सकते हैं किससे किससे ये जो है कट जा रहा है, ठीक। आगे अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में क्या है, ये CTET 2015 में पूछ रखा है, 21 और उनचास के बीच सात के गुणजों का योगफल। तो 21 और उनचास के बीच सात के जितने भी पहाड़े आ जाएंगे उनको लिखना है बेसिकली, यही हो गया इनके गुणजों का योग, ठीक है। तो इनके बीच में यानी 21 को भी नहीं लेना, उनचास को भी नहीं लेना है, क्योंकि क्या बोला इनके बीच, तो 21 और उनचास के बीच का गुणजों का योग और क्या भाग देना है किससे, 25 और 30 के का सबसे बड़ा सार्वगुणन खंड, ठीक है। इसका फिर हमको क्या निकालना है, इसका रिजल्ट निकालना है। तो 21 और उनचास के बीच सात के गुणन, तो 21 के आगे हम देखेंगे अब, तो सात का हम क्या करेंगे, पहाड़ा पढ़ेंगे। सात तरीके इक्कीस, इक्कीस तो हमको लेना नहीं, सात तरीके इक्कीस, सात चौक, सात तरीके इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस उठाएंगे, अट्ठाईस क्या हो रहा है, इक्कीस और उनचास के बीच में आ रहा है, ये हो गया सात चौक अट्ठाईस, और उसके बाद सात पचे पैंतीस हो जाएगा, ठीक। फिर धन सात पचे पैंतीस, सात छक क्या हो जाएगा बयालीस। अब सात सत्ते उनचास कर देंगे तो उनचास नहीं लेना है ना, इक्कीस और उनचास नहीं लेना, इसके बीच में सात के क्या करना है, गुणज जो आएंगे, तो गुणज मतलब ये इस तरीके से सात के पहाड़े में इसके इसके बीच में जो आएंगे वो, इसको हमने जोड़ दिया तो ये हमारा आ जाएगा एक सौ पाँच, ठीक। ये इतना हमको पता चल गया। अब कह रहा है पच्चीस और तीस, पच्चीस और तीस का, का सबसे बड़ा सार्व गुणनखंड, तो पच्चीस का अगर गुणनखंड हम करते हैं तो क्या मिलेगा हमको, पचवम पच्चीस, ठीक। और तीस का अगर करें हम तो तीस का अगर गुणा करेंगे तो छः पंचे तीस होता है ना, पाँच छः तीस। अब सार्व गुणनफल सबसे बड़ा कौन सा होगा, दोनों में कौन आ रहा है, पाँच आ रहा है, तो पच्चीस और तीस का सबसे बड़ा सार्व गुणनफल खंड क्या हो जाएगा, पाँच। अब क्या करना है, पाँच से हमको भागा देना है एक सौ पाँच को, दोनों को हम भाग दे दिए तो पाँच दूना दस आ जाएगा और पाँच इकन्ने पाँच, तो हमारा क्या आंसर आ जाएगा इक्कीस। अब हम देखेंगे इक्कीस कहाँ है, ये हमारा आंसर हो गया राइट इक्कीस। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब हम ये है CTET 2013 में पूछ रखा है, ठीक है। कह रहा है पाँच, दस और पैंतीस के सबसे छोटे सार्वगुणक मतलब लासा, लासा मतलब सबसे छोटा सार्वगुणक, और सबसे बड़े सार्वगुणनखंड यानी मासा का अंतर निकालना है, दोनों को घटाना है।
तो पहले पाँच, दस, पैंतीस का लासा निकालने के लिए क्या करते हैं हम, इसको इस तरीके से सबको लिख लेते हैं। फिर हम क्या करते हैं, इसको हम काटने की कोशिश करते हैं। किससे काटते हैं, जो हमारे अभाज्य होते हैं नंबर, जैसे दो, तीन, इस तरीके से। तो सबसे पहले हम इसको कुछ नहीं है तो दो से ही काट देते हैं, भले ये एक ही कट रहा है, तो क्या हो जाएगा, दो पंचे दस, ठीक, और ये पैंतीस ऐसे कैसे आ जाएगा। अब ना ये तीन से कटेगा, आप किससे कटेगा, पाँच से डायरेक्ट कटेगा। पाँच इकन्ने पाँच, और उसके बाद पाँच इकन्ने पाँच और पाँच सत्ते पैंतीस। फिर सात से काटेंगे, ये नहीं कटेगा, इकन्ने, तो क्या बन जाएगा इसका लासा, क्या बन जाएगा, लासा इसका बन गया दो, ये होते हैं लासा को ये गुणा कर देते हैं, दो गुणे पाँच गुणे सात, तो पाँच दूना दस, सत्ते क्या हो जाएगा, सत्तर। ये तो हमारा क्या आ गया, लासा आ गया। अब इसमें हमको क्या निकालना है, इनका मासा अगर हम निकालें तो वो कैसे निकलेगा, वो भी हम लोग देख लेते हैं। मासा के लिए सबका हम गुणनखंड करते हैं, तो पाँच का तो पाँच ही होगा, इसको तो हम तोड़ नहीं सकते हैं। अब दस का, दस का हम क्या करें तो क्या हो जाएगा, दो पंचे दस, ठीक। उसके बाद पैंतीस का सात पाँचे पैंतीस। अब हमको क्या निकालना है, सार्व गुणनखंड। सार्व मतलब जो सब में हो, पांच इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो मासा क्या हो जाएगा, मासा इसका हो जाएगा पांच। सार्व मतलब जो तीनों में है, तो मासा इसका हो गया पांच, ठीक है। तो मासा इसका हो गया। अब दोनों का हमको क्या निकालना है, अंतर। अंतर मीन्स लासा में से मासा को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, पैंसठ आ गया। तो इस तरीके से ये हमारा क्वेश्चन ये भी हो गया, इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, ये नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये भी CTET 2016 में पूछ रखा है। तो इसमें क्या कह रहा है, दस हजार दस सौ दस इकाई बराबर होगा। दस हजार यानी दस हजार लिख लेंगे तो ठीक है। पहले हम इधर से जीरो लिख से लिखना शुरू करते हैं दस हजार में, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, ये हो जाएगा, और उसके बाद एक लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, दस हजार, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, दस हजार हो गया। धन दस सौ यानी दस गुणे सौ, दस सौ का मतलब यही तो हो गया, दस गुणे सौ, दस इकाई, दस गुणे इकाई मतलब क्या होता है, एक। हम कैसे देखते हैं, पहले जैसे दो तीन पाँच है तो क्या हो गया, इकाई हो गया, ये दहाई हो गया, ये सैकड़ा हो गया, इस तरीके से हम करते हैं। अब इसको क्या करना है, सबको जोड़ना है। तो ये इकाई दहाई सैकड़ा, इधर से देखते हैं इकाई दहाई, लेकिन एक दो तीन इस तरीके से इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार ये हो गया। फिर इसमें जित गुणा होने पे क्या होता है, एक जीरो और बढ़ जाएगा, एक दो तीन जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे दस इक्यानवे दस हो जाएगा। अब इसको अगर लिखना चाहे तो क्या होगा, ये आ जाएगा दस दस दस, ये आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ये भी CTET 2014 में पूछ रखा है कि गुणनफल इसमें और इसमें से कौन सी संख्या घटाई जाए ताकि हमको ये प्राप्त हो जाए। ठीक है, यानी ये क्या है, इस कह रहा है इस इस संख्या में क्या घटाया जाए, तो मान लिया क्या घटाएंगे, कुछ नहीं है तो हमने मान लिया x घटाएंगे, तो x घटाने पे हमको क्या मिलेगा, ये मिल जाएगा, किसमें, इसमें से, तो यानी ग्यारह जीरो नौ, ठीक, गुणे पाँच सौ पाँच में हम क्या घटा दें, x घटा दें, माइनस एक्स कर दें, तो बराबर कितना आ जाएगा, पाँच जीरो पाँच जीरो पाँच जीरो। ठीक है, ये हो जा रहा है। अब इसको हम गुणा करेंगे तो इसका गुणा आप अलग से कहीं कर लीजिएगा, तो इसका जो आएगा हमने तो कर रखा है फाइव सिक्स, ठीक, डबल जीरो फोर फाइव, ये आ जाएगा इसका गुणा करने पे, और माइनस एक्स बराबर पाँच शून्य पाँच शून्य पाँच शून्य, ये हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, जब हम क्या करेंगे, x को इधर लेके जाएंगे तो x यहाँ ऋणात्मक है तो इधर आके x धनात्मक हो जाएगा, और ये क्या इधर धनात्मक है, इसको इधर लाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, ऋणात्मक हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, अब x को इधर ले जाए, इसको इधर ले आए, तो हो जाएगा five six double zero four five, ठीक, minus five zero five zero five zero is equal to minus x इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस एक्स। अब इसको क्या, इसको पहले लिख ले, ये ये चीज़ को पहले लिख लें, इसको इधर लिख लें, क्योंकि एक साथ हम पूरा ले जा रहे हैं ना, तो इसमें साइन चेंज नहीं होता है। तो x को हम पूरा ऐसे लिख लिया और इसको हम पूरे लिख लेंगे तो क्या आ जाएगा, घटा के हम लिख लेंगे तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा, ठीक, और इसके बाद इसको घटाएंगे तो इसमें आ जाएगा चौदह में पाँच किया नौ आ जाएगा, फिर यहाँ पे फिर नौ आ जाएगा, ठीक है, घटाएंगे इसको और फिर चार आ जाएगा, फिर पाँच आ जाएगा। तो इस तरीके से पाँच चार नौ नौ पाँच, इसका आंसर आ जाएगा चौवन हजार नौ सौ पंचानवे, fifty four thousand nine hundred ninety five, इसका ये आंसर हो जाएगा। हम लोग अब आगे देखते हैं। अब ये क्वेश्चन देखते हैं, ये CTET का पूछा है 2016 में पूछ रखा है। कह रहा है यदि six zero three into twenty eight is equal to sixty three into four और ये डॉट डॉट यहाँ पे कोई संख्या होगी, ये इसके बराबर है। तो पूछ रहा है ये जो संख्या है क्या होगी, तो ये दे रखा है six zero three into twenty eight is equal to six three three into four, यहाँ पे कुछ नहीं है तो हमने x मान लिया, माना क्या है यहाँ पे x है। अब ध्यान से देखिएगा, इसको पूरे को हम इधर लिख लें या पहले हम x इज इक्वल टू निकालेंगे तो क्या होगा, ये सब यहाँ जो गुणे वाले हैं ये इसके नीचे आ जाएंगे, Six zero three into twenty eight, यहाँ पे सिक्सटी थ्री आ जाएगा और यहाँ पे फोर आ जाएगा, नीचे आ जाएंगे ना, गुणा हो रहा है तो भाग में आ जाएगा ना, और यहाँ पे एक्स केवल रहेगा, ठीक है। इस तरीके से ये हो जाएगा। जब इसको हम काट सकते हैं, चार चार सते अट्ठाईस, सात ये हो गया, सात नौवा तिरसठ, ये कट गया। अब नौ से कटेगा, छः तीन नौ, हाँ जो संख्या का जोड़ अगर क्या हो नौ, जो संख्या का जोड़ अगर नौ से कट जाए तो वो संख्या भी जो तीन से जैसे होता है इसमें भी होता है, नौ से इसको हम काटते हैं तो क्या हो जाए, नौ छक चौवन, और उसके बाद बचेगा नौ छक चौवन, नौ सते तिरसठ, तो कितना हो जाएगा x का मान, x बराबर आ जाएगा सड़सठ, ठीक, सड़सठ इसमें कौन सा आंसर है, बी, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा बी हो जाएगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये क्वेश्चन जो है हरियाणा टेट में पूछा है, 231 और 596, 231 एंड 596 को किस एक संख्या से गुणा करें कि दोनों का गुणनफल बराबर हो जाए। तो किसी भी संख्या का दो संख्या आपस में ये बराबर नहीं है, तो यानी क्या होगा, केवल जीरो से ही हम इसमें गुणा कर सकते हैं जिससे एक संख्या क्या हो जाए आपस में बराबर। सेम संख्या से करना है, दो से करेंगे तो इसका मान कुछ और हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, ये भी दुगना हो जाएगा। तीन से करेंगे ये भी दुगना हो जाएगा, ये तिगुना हो जाएगा, ये भी तीन गुना हो जाएगा। एक से करेंगे तो यही आ जाएगी, तो बराबर तो नहीं है ना। तो शून्य ऐसा है केवल जो अगर हम गुणा कर दें तो ये क्या हो जाएगा, इसको भी शून्य कर देगा और इसको भी शून्य कर देगा। यानी कौन सी ऐसी संख्या है, शून्य है जो दोनों से में अगर गुणा किया जाए तो दोनों का गुणनफल क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, आगे फिर देखते हैं हम लोग। ये भी क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको हम लोग देखते हैं। ये यूपी टेट 2017 में पूछ रखा है। कह रहा है किसी प्राकृतिक संख्या का प्रत्येक अंक या तो तीन या चार है। कोई प्राकृतिक संख्या है जिसका प्रत्येक अंक या तो तीन होगा, तीन तीन, तीन तीन के फॉर्म में होगा या चार चार के फॉर्म में होगा। यह संख्या तीन और चार दोनों से विभाजित हो जाती है, दोनों से विभाजित होती है। संख्या या तो तीन तीन या चार चार के फॉर्म में होगी, लेकिन वो दोनों से विभाजित हो जाए। तो ऐसी सबसे छोटी संख्या हमको बतानी है। तो हम इसमें क्या करेंगे, आंसर से चेक करेंगे। तो सबसे छोटी यानी सबसे छोटे से हम आंसर उठाएंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इसमें, पहले हम लिख लेंगे यहाँ तीन से कटने का और यहाँ चार से कटने का, और नंबर हमने क्या उठा लिया, सबसे छोटा चौवालीस उठाया। अब चौवालीस क्या हुआ, तीन से कटेगा कि नहीं, नहीं कटेगा, लेकिन चार से कट जाएगा, ठीक। उसके बाद हम दूसरा, इसके बाद कौन सा उठाएंगे, तीन सौ तैंतीस उठा लेंगे।
तीन सौ तैंतीस तीन से क्या होगा, कट जाएगा, लेकिन चार से नहीं कटेगा। अब हम चार सौ चौवालीस उठाते हैं। चार सौ चौवालीस, अब तीन से कटने का नियम क्या होता है, इनके संख्याओं के अंकों का अगर सम निकाल लें तो चार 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 आठ चार तीन बारह, अगर ये तीन से कट जाए तीन चौक बारह, तो ये संख्या भी तीन से कट जाएगी, यानी ये तीन से कट जाएगी। चार से तो कटेगी ही कटेगी, यानी सबसे छोटी संख्या कौन सी मिल गई हमको, चार सौ चौवालीस, जो तीन और चार दोनों से कटेगी। और ये बनी किससे है, चार से बनी है, चार चार चार, तो या तो ये चार से बने या तो तीन से बने। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन जो है यूपी टेट 2011 में पूछा है। कह रहा है एक सही एक बटे दो, वन, वन बाई टू में आधे कितने होंगे, इसमें आधे कितने होंगे। ये क्या है, मिश्र भिन्न में दिया हुआ है। मिश्र भिन्न में दिया है तो पहले इसको हम किसमें बदलेंगे, इसको पहले हम बदलेंगे सिंपल भिन्न में, साधारण भिन्न में। तो एक एक बटे दो है, तो इसमें क्या होता है, एक दो का एक में गुणा यानी ये होगा, और ऊपर जो होता है उसको हम जोड़ देते हैं, ये होता है। तो दो एक अन्य दो एक तीन, तीन बटे दो, थ्री बाई टू आ गया। अब कह रहा है में कितने में आधे कितने होंगे, ठीक है, तो आधे कितने होंगे, तो इसमें हम क्या करें, इसका इसको आधे से क्या करें, भाग दे दें। एक बटे दो से हम क्या किया, इसमें भाग दे दिया। तो एक बटे दो से हमने बताया था ना कि जब क्या होता है, भागा का चिन्ह गुणे में बदलता है तो नीचे का हर जो होता है अंश बन जाता है, अंश जो होता है हर बन जाता है। ठीक, इस तरीके से ये बन गया। ये दो इस दो से कट गया, आ क्या गया हमारा तीन आ गया। अब ऐसे देखा जाए एक बट एक सही एक बटे दो है, मतलब एक धन एक बटे दो को ही तो हम क्या बोलते हैं, एक सही एक बटे दो। अब एक में कितना होंगे, आधे आधे आधे, एक में क्या होंगे, दो आधे हो गए और एक आधा ये है, तो कितने पार्ट में है ये, तीन, आधा कितना इसमें है, तीन है। तो इस तरीके से ये हो गया। आगे एक क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन जो है CTET 2015 में पूछ रखा है। कह रहा है छः बटे पाँच में कितने एक बटे दस होंगे, तो बस जितने पूछता है उसको भाग बस देना होता है। अब छः बटे पाँच में कितने एक बटे दस, जैसे हमने बताया ना पिछला वाला, तो भागा कितने एक बटे दस होंगे, भाग दे दें एक बटे दस से। अब ये बताया था ना छः बटे पाँच तो ऐसे लिखेंगे, जब भागा गुणे में बदलता है तो क्या होता है, अंश हर बन जाता है, हर अंश बन जाता है, पाँच दूना दस और ये हो जाएगा छः दूना बारह, तो इसका जो आंसर आ जाएगा कितना, बारह आ गया। इस तरीके से ये हो गया। आगे हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे next topic. Thanks for watching this video. Channel को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं इसी तरीके से आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लेकर आता रहूँ।